Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. Active passivevoice के अगले सीरीज में हम जो टेंस ले रहे हैं वो है Simple Future Tense का passivevoice बनाना। तो सबसे पहले हम ये देखें कि Simple Future Tense में कोई सेंटेंस है, इसको हम कैसे पहचानेंगे कि सेंटेंस में विल या शैल होगा और उसके साथ होगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, तो बहुत सिंपल है इसको पहचानना। तो अब आप देखिए कि इसका हम passivevoice कैसे बनाएँगे। देखिए हमारे पास एक सेंटेंस है और ये बता रहा है the postman will deliver the letter. तो इसमें द पोस्टमैन सब्जेक्ट है, सेंटेंस में विल है और डिलीवर मेन वर्ब है। तो सेंटेंस में, अ, विल है और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। ऑब्वियसली ये सेंटेंस Simple Future Tense का है और द लेटर जो है वो क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो जैसा एज यूजुअल हम करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को हम सब्जेक्ट बना देते हैं और सब्जेक्ट के, इस सब्जेक्ट के नंबर के अनुसार इसमें हम विल या शैल यूज करते हैं। और इसके बाद आता है बी और फिर आता है वर्ब का थर्ड फॉर्म और इस सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव फॉर्म यहाँ पर लिखा जाता है। तो इस पैटर्न पे हमारा इसका passivevoice बनता है। तो हम इस सेंटेंस का passivevoice कैसे बनाएँगे? द लेटर हमारा ऑब्जेक्ट है, इसको हम आगे ले आए। द लेटर, लेटर सिंगुलर है इसलिए इसमें क्या लगेगा, विल, और विल के साथ आएगा बी। डिलीवर का थर्ड फॉर्म हो जाएगा डिलीवर्ड बाय, हमारा सब्जेक्ट क्या है, द पोस्टमैन, इसको हम यहाँ ले आएँगे बाय द पोस्टमैन। ठीक है, समझ में आ गया। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, द जज विल पार्डन हिम। ठीक है, द जज हमारा सब्जेक्ट है, विल लगा हुआ है तो Simple Future Tense का सेंटेंस है, पार्डन हमारा मेन वर्ब है और है यहाँ पर हिम। हिम का सब्जेक्टिव फॉर्म क्या हो जाता है, ही। ही के साथ आता है विल और आएगा क्या, बी। पार्डन का थर्ड फॉर्म हो जाएगा पार्डन बाई कौन, द जज। ओके, Then he will not throw his toy, negative sentence है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, विल या शैल जहां आता है वहां नॉट लगा देते हैं। He will not throw, he हमारा सब्जेक्ट है, ये विल है और थ्रो हमारा मेन वर्ब है और हिज टॉयज। देखिए ही और हिज दोनों एक साथ आया है तो दोनों को नहीं लिखा जाएगा, है ना। तो हम इसको सब्जेक्ट की जगह पर ले आए हिज टॉयज। देखिए ही के साथ विल लगा है, टॉयज प्लूरल नंबर में है तो नहीं विल ही आएगा, है ना। द टॉयज विल, इसके साथ आ जाएगा not be thrown, the toys will not be thrown. By him नहीं लिखेंगे क्योंकि ही और हिम एक साथ आते हैं तो फिर नहीं लिखते हैं। नेक्स्ट है हमारा I shall not invite him, ठीक है। तो I shall not invite him again negative sentence है, uh, ये हमारा सब्जेक्ट है, ये मेन वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है। हिम को हम यहाँ सब्जेक्टिव फॉर्म में ले आए, ही, ही आई के साथ शैल आया है और ही के साथ क्या आएगा, विल आएगा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि जो सब्जेक्ट है उसके नंबर के अनुसार आप विल या शैल को लगाएंगे। ही विल, विल के साथ नॉट आ जाएगा क्योंकि सेंटेंस में नॉट है और आएगा be. He will not be invited, invite का थर्ड फॉर्म बाई, आई का ऑब्जेक्टिव फॉर्म क्या हो जाएगा, me. He will not be invited by me. Next जो सेंटेंस आया है, she will not accept this offer, है ना। तो शी सब्जेक्ट है, एक्सेप्ट जो है ये आपका वर्ब है और दिस ऑफर ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इसको अगर हम बनाते हैं तो दिस ऑफर हमारा ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट के रूप में आ जाएगा, दिस ऑफर विल नॉट आ जाएगा और क्या लगेगा, बी। एक्सेप्ट का थर्ड फॉर्म हो जाएगा एक्सेप्टेड बाई शी का हो जाएगा हर, ठीक है। तो अपना जो सेंटेंस बना है वो क्या बना है, this offer will not be accepted by her. Next जो है सेंटेंस हमारा कि पीपल विल फॉरगेट इट, है ना। passivevoice में हम पीपल को नहीं लिखते हैं, तो हमारा ये सब्जेक्ट है, ये हमारा वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है। ये हो जाएगा इट विल, क्या आ जाएगा, बी, फॉरगेट का थर्ड फॉर्म फॉरगॉटन।
ठीक है, ओनली बाय पीपल नहीं लिखा जाता, तो ये हो जाएगा इट विल बी फॉरगॉटन। ठीक, नेक्स्ट है will she accept my invitation. तो ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, कई इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, उसको बीच में मैंने छोड़ रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखिए will she accept my invitation, she हमारा सब्जेक्ट है, एक्सेप्ट, अ, क्या है, अ, वर्ब है, ठीक, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। ठीक है, माय इनविटेशन। ठीक है, तो अब इसका जब आप बनाएंगे तो आप जो विल है गलती से बचने के लिए <clears throat> विल को यहाँ पर रोक लीजिए, बाकी सेंटेंस शुरू करिए और जहाँ पर आपका हेल्पिंग वर्ब आता है उसको विल के नीचे लिख दीजिए। तो माय इनविटेशन शी से लिखना शुरू करिए, माय इनविटेशन विल, ठीक है, तो विल यहाँ ना लिख करके आगे लिखिए कैपिटल से इनविटेशन और फिर आएगा बी एक्सेप्टेड बाई शी का हर। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा will my invitation be accepted by her, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट हम आ जाते हैं, बीच बीच में छोड़ दिया था मैंने क्योंकि, अ, ये इंट्रोगेटिव आ गया था। Then who will write this story, ये सेंटेंस हु वाला है, इसको बनाते समय थोड़ा सा प्रिकॉशन रखें कि आप इसको डायरेक्ट ना बनाएं, क्योंकि डायरेक्ट अगर आप बनाने जाएंगे तो उस कंडीशन में ये हो सकता है कि आपसे गलती हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर है who will write this letter, इसका हम एक रफ बना लेते हैं। यहाँ देखिए हु हमारा सब्जेक्ट बन रहा है, राइट हमारा वर्ब है और दिस स्टोरी क्या है, ऑब्जेक्ट। तो दिस स्टोरी हमारा क्या बनेगा, यहाँ पर रफ अगर बनाएं तो this story will be written by who का हो जाएगा हुम। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे कि डब्ल्यू, डब्ल्यू एच चूंकि आगे है तो हम डब्ल्यू एच को आगे ले जाएंगे, इसके साथ बाई भी आएगा, इसको हम काट देंगे और यहाँ हु के सामने हम लिखेंगे बाई होम। नेक्स्ट इसके बाद हु के बाद में विल है तो बाई होम के बाद में भी हम विल ले आएंगे और इसको भी काट देंगे यहाँ, तो बाई होम विल। अब इसके बाद का जो पूरा सेंटेंस है एज इट इज उतार देंगे, दिस स्टोरी बी रिटन।
this story be written. ठीक है, तो हमारा जो passivevoice बना by whom will this story be written. इसी तरह का हु का ही एक और सेंटेंस है, इसको भी हम देख लेते हैं। Who will clean the room, तो जो पहले passivevoice है हम रफ बनाएंगे। यहाँ पर देखिए हु हमारा सब्जेक्ट है, ठीक है, क्लीन हमारा वर्ब है और द रूम क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो इसका passivevoice कैसे बनेगा, सिंपल बनाएंगे पहले, द रूम विल बी, क्लीन का थर्ड फॉर्म हो जाएगा क्लीन्ड बाई हुम। ठीक है, अब इसको रीअरेंज कर ले रहे हैं। देखिए डब्ल्यू एच आगे है तो डब्ल्यू एच को आगे ले आएंगे, इसके साथ बाई भी आएगा, है ना। तो लिख लिया हमने बाई होम। ठीक है, हु के साथ विल है तो हम विल को भी आगे ले आएंगे और काटते जाएंगे, ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर काटिएगा नहीं तो गलती से वो रिपीट हो जाएगा। बाई होम विल, बाकी एज इट इज पूरा का पूरा लिख देंगे लाइन से, the room be cleaned, the room be cleaned. ठीक है, तो by whom will the room be clean. देखिए अगर आप बिगनर हैं, अभी बनाना शुरू किया है, ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं है, तो बेहतर ये है कि प्रिकॉशन लेकर चलें, क्योंकि बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स को भी देखा है मैंने, वो गलती कर देते हैं। ठीक है, तो हु वाले में कोई रिस्क ना लें तो बेहतर है। नेक्स्ट है someone will beat you one day, है ना। तो समवन हमारा सब्जेक्ट है और बीट हमारा क्या है, वर्ब, यू ऑब्जेक्ट है। ठीक है, तो यू को हम सब्जेक्ट बना करके यहाँ पर ले आए, यू, यू के साथ विल और क्या आता है, बी। बीट का थर्ड फॉर्म क्या होगा, बिटन। ठीक है, बाय समवन नहीं लिखेंगे क्योंकि जो वॉक प्रोनाउन है समवन, एनीवन, समबॉडी, एनीबॉडी, ये नहीं लिखे जाते हैं, तो ये नहीं लिखा जाएगा और क्या हो जाता है, वन डे। तो हमारा जो सेंटेंस का passivevoice बना है you will be beaten one day. So students, hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि simplefuturetense के passivevoice कैसे बनेंगे। Thank you, thanks for watching the video.